मानेवर अब मैं पुर्वत्तर की बात करना चाहता हूँ, नौर्थीस भी तीसरा होट्सपोट माना जाता था, मानेवर हिंसक घटनाए सेम कालखंड की में लेकर आया हूँ, फिरसी इन लोगों को ऐसा न हो, इसलिए हिंसक घटनाए 10,000 होती थी, इसकी जगत 3,238 हुई, आगरीक 2,298, अब 420, 82 प्रतिसत की कमें, हर हेड में हिंसा नौर्थीस्ट के अंदर कम हो लोगों, और इसके पहले मानेवर किसकी सरकार लोगी थी, दस साल तक नौर्थीस्ट के सारे राज्य और यहाँ पर यह यूपीए की सरकार थी मानेवर, अगर कुछ नहीं होता था, निवेधन करना, पोलिटिक्स करना और अंदर अंदर जगडा लगाना यही काम था, नरेंदर मोधी जी ने नौर्थीस्ट को मन के साथ भारत के साथ जूडने का काम किया, हमारे कई डैवलोप्मेंट के पंडित कहते हैं, मोधी जी ने नौर्थीस्ट को, नॉर्थ इस्ट को मैं बताता हूँ या ये भी बताता हूँ मानेवर कई विकास के पंडित केते हैं नॉर्थ इस्ट में एरपोर्ट पहुंच गया दूरी कम हो गई कई विकास के पंडित केते हैं आठोराज्यों में रेल पहुंच गई दूरी कम हो गई कई विकास के पंडिक कहते हैं इतने 1000 किलोमीटर रोड बन गया दूरी कम हुई अरे भाई दूरी रोड रेलवे और विमान से कम नहीं होती है दूरी दिल से कम होती है मोदी जी ने दिल से दूरी कम करने का काम किया है और नौर्थिष्ट को मेंस्ट्रीम में लाने का काम किया है आज मैं कहता हूँ ऐसे भी प्रधान मंत्री है मोदी जी को 9 साल हुए है 15 साल और 18 साल प्रधान मंत्री रह हुए लोग है इस देश में जिन पर इनको नाज है और हम पर अविश्वास है वगर ये को कभी 50 बार नहीं गए मोदी जी 9 साल में 50 से ज्यादा बार नौर्थिश्ट है ये बताता है ये बताता है कि नौर्थिश्ट इस देश का हिस्सा है इसका कसक हमारे मन में उत्तरप्रदेश से बड़ा भुबाग क इस तरह से छोड़ दिया आग जन्नी टेररिस्ट नसली इंसा है और आप हमारा हिसाब माते हो बोलो मनिपूर मैं बताता हूं मैं फिर बोलूगा मनिपूर मनेवर इन लोगों ने नौर्थिश्ट के लिए कुछ नहीं किया ना विकास किया है ना कुछ किया है मैं आपको ब ब्रमपुत्र के पूर को बड़े-बड़े मैदानों में तालाब बनाकर इसके अंदर डाइवर्ट करकर सिंचाई भी होगी बाढ का रास्ता भी होगा और परियतन भी होगा ये बाढ मुक्त नौर्थिश्ट आने वाले वर्चुन और हम बना करेंगे नौर्थिश्ट को बाड़ मुख क्योंकि आपका अविश्वास प्रस्ताव गीरने वाला है जनता हमें चुनने वाली है क्योंकि भले आपको अविश्वास हो मगर जनता को तो मान्यवर मैं जब एक कहता हूँ तब हमने नौर्थ इस में सांती ऐसे भावनावों से नहीं करी है एक काग जी सांती नहीं है इसके पाँ इसके पीछे रननिती है इसके पाल पीछे कड़ी मेहनत है और इसके पीछे लगन भी लगी है मान्यवर 2014 में अचीक नेशनल वालेंटर काउंसिल की हमने समाधान करा लगबग 674 लोग समाधान हुआ अब ये अचीक नेशनल वालेंटर काउंसिल की हिंसा में 224 लोग मारे गए थे एनल अप्टी के साथ 2019 में समाधान हुआ इठासी अठारी लोगों ने सरंडर किया इसमें 144 लोग मारे गए थे बोडो लेंड के नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट ऑफ बोडो लेंड के साथ समाधान हुआ 2020 में एनल अप्टी के साथ 19 में हुआ 2020 में बोडो लेंड के साथ नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट ऑफ बोडो लेंड के साथ हुआ 1630 लोग सरंडर किये 4300 लोग बोडो लेंड की इंसा में मारे गए थे मारे वर 4362 लोग और इन्होंने सत्या डाले कार्वी समू 197 लोग मारे गए थे 1000 उग्रवादियोंने समर्धन किया असम असाधी आधिवासी ससस्त्र समू 1182 लोगों ने सरंदर किया 139 लोग मारे गए थे और दिमासा नेशनल लिब्रल आर्मी 168 लोगों ने सरंडर किया इसमें 25 लोग मारे गए थे मानेवर कूल 8000 ससस्त्र उगरवादियों ने सरंडर नरेंद्र मोदी जी के 9 साल में दिया और हमारे सनमानिय सदर्श गवरव जी कह रहे थे हिंसा के त्रस्त है देखा नहीं जा रहा है आग की लप्टे अभी तो मनिपुर में मैं आता हूं क्यों हुई है परन्तु आपके समय में तो आठ राज्य आग की लप्टों से घेरे हुए थे और हिंसा में 6000 से ज्यादा लोग मारे गए थे जो अब सरंडर होकर में स्क्रीम के अंदर आए मन्या दगजी मैं इसलिए आपको एक कहना चाहता हूं कि पुर्वत्तर के अंदर हमने हिंसक घटनाओं में 68% सुरक्सा बलो की हत् नागरिक में 82% कमी करी है यह सारा मैंने जो कहा वो समझोते किये हैं आसाम के अंदर 70% से अधिक अपसफा का क्षित्र मुक मनिपूर के अंदर 7 जीलों के 19 पोली स्टेशन हटाए गए अरुनाचल में केवल 1 जीलाव और 3 पोली स्टेशन बज गए नागालें में 8 जीलों क कि जो बचा कुछा काम बाखी है वो भी हम ही पूरा करेंगे क्योंकि आपका अपने विश्वास प्रस्ताव गिनने वाला है जनता हमें चुनने वाली है क्योंकि जनता को आपको बले अविश्वास हो जनता को